जय हिंद दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ प्रश्नावली 13 के ए का पार्ट 3। दोस्तों यदि आपने पार्ट 1, पार्ट 2 और इस, इस चैप्टर से संबंधित यदि आपने फार्मूला नहीं देखा है तो उसका वीडियो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूं, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मैं पार्ट 3 में आपको क्वेश्चन नंबर 5 से बताऊंगा। ठीक है तो दो-, दोस्तों बने रहिए मेरे साथ। यदि आप कॉपी पेन लेके नहीं बैठे तो प्लीज़ कॉपी पेन लेके बैठ जाइए, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुत खास होने वाला है। तो चलिए मैं क्वेश्चन नंबर 5 को पढ़ रहा हूँ, देखता हूँ इसमें क्या बोला है। तो इसमें बोला है दोस्तों, कोई बर्तन एक खोखले अर्धगोले के आकार का है जिसके ऊपर एक खोखला बेलन अध्यारोपित है। अर्धगोले का व्यास 14 सेंटीमीटर है और इस बर्तन की कुल ऊंचाई 13 सेंटीमीटर है। इस बर्तन का आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इस बर्तन का क्या करना है दोस्तों, आंतरिक, आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। और ये है दोस्तों एक क्या है, अर्धगोला है। क्या है दोस्तों, एक अर्धगोला है जिसके ऊपर एक खोखला बेलन अध्यारोपित है। तो पहले इस प्रकार से आप क्या बना लीजिए, आकृति बना लीजिए, चित्र को बना लीजिए। तो पहले हम यहाँ पे बना लेते हैं एक अर्ध गोला, कुछ इस प्रकार से। ठीक है दोस्तों, पहले अर्ध गोला बना लेते हैं। तो यहाँ पे बन गया आपका क्या, ये अर्ध गोला, ये बन गया दोस्तों अर्ध गोला। ठीक है, अब अर्ध गोले के ऊपर क्या स्थित है दोस्तों, बेलन। ठीक है, खोखला बेलन स्थित है। तो यहाँ पे खोखला बेलन आप बना सकते हो, यहाँ पे कुछ इस प्रकार से। ठीक है, कुछ इस प्रकार से इसे बना दीजिए। चलिए यहाँ पे कर दीजिए ऐसे, ये हो गया खोखला बेलन। अब क्या करोगे दोस्तों, ध्यान दो, यहाँ से तो कर दिया आपने, तो यहाँ भी सेम खोखला गोलन है तो इसको खोखले के रूप में बनाइए। यहाँ से ये क्या है आपका, खोखला कर दीजिए। ठीक है, तो चलिए दोस्तों ये कुछ इस प्रकार से इसकी आकृति आपकी बनेगी। ठीक है, तो चलिए दोस्तों यहाँ देखिए कुछ दिया है, जो दिया है पहले उसको हम लिख लेते हैं। दिया ये है कि जो पूरे ये जो आकृति ये बनी है वो कितने सेंटीमीटर की है दोस्तों, तो पूरी ऊंचाई इस बर्तन की है वो 13 सेंटीमीटर की है। जो बर्तन है इसकी पूरी ऊंचाई कितनी है, 13 सेंटीमीटर की है। तो यहाँ से और यहाँ तक की जो ऊंचाई है वह कितने सेंटीमीटर की है, 13 सेंटीमीटर की है। तो यहाँ लिख दीजिए 13 सेंटीमीटर। ठीक है, कितने सेंटीमीटर की है दोस्तों, 13 सेंटीमीटर की। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया। और ये भी दिया है कि दोस्तों अर्धगोले का व्यास 14 सेंटीमीटर है। ये जो गोला आपको दिख रहा है ये अर्धगोला है, यहाँ से इसका जो पूरा यहाँ से यहाँ तक व्यास है वो कितना है दोस्तों, 14 सेंटीमीटर है। अगर मुझे त्रिज्या निकालना होगा तो जब ये 14 है तो यहाँ भी 14 होगा। अगर मुझे त्रिज्या निकालना होगा तो आकृति मैं कुछ इस प्रकार से बनाऊंगा। ठीक है, अब त्रिज्या इसका आधा हो जाएगा व्यास का। ठीक है, क्योंकि इसका जो व्यास दिया है यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ 14 सेंटीमीटर दिया है। कितना दिया दोस्तों, 14 सेंटीमीटर। ठीक है, व्यास कितना दिया है, 14 सेंटीमीटर दिया है। और क्या क्या दिया है दोस्तों उसको भी देख लेते हैं।
तो ये दिया है। अब बचा बेलन की ऊंचाई, ठीक है। तो बेलन देखिए पूरी ऊंचाई 13 सेंटीमीटर है। कितनी सेंटीमीटर है दोस्तों? 13 सेंटीमीटर है और पूरे बर्तन की है, और अर्ध गोले का व्यास दिया है 14 सेंटीमीटर। तो ऐसा काम करते हैं हम, ये जो बेलन है इसकी ऊंचाई ज्ञात कर लेते हैं। तो बेलन की ऊंचाई ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, पूरे ऊंचाई में से जो त्रिज्या रहेगा उसको हम घटा देंगे। तो पहले जो जो दिया है उसको पहले हम लिखने का प्रयास करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका दिया है संपूर्ण ऊंचाई, तो संपूर्ण ऊंचाई जो दिया गया 13 सेंटीमीटर दिया गया, मैंने चित्र में पहले से लिख दिया है। तो व्यास देखिए, व्यास कितना दिया, डी बराबर, तो डी बराबर आपका दिया गया 14 सेंटीमीटर। तो इसलिए दिया गया व्यास ताकि आप इससे क्या निकाल सको, त्रिज्या। तो चलिए इससे हम त्रिज्या निकाल लेते हैं। त्रिज्या निकालेंगे तो क्या करेंगे, 14 बटे क्या कर देंगे 2, ठीक है, व्यास का आधा, दो काटेंगे दो सते चौदह, तो यानी जो इसकी त्रिज्या निकलेगी वो कितने निकलेगी दोस्तों, 7 सेंटीमीटर, ठीक है। तो यहां से जो त्रिज्या होगा ये क्या होगा, 7, ये भी होगा 7, ये भी होगा 7, यहां भी होगा 7, यहां भी होगा, सेंटीमीटर में होगा, ध्यान दीजिएगा। ये जो त्रिज्या निकलेगा 7 सेंटीमीटर निकलेगा। क्लियर हो गया दोस्तों। अब देखिए जब त्रिज्या 7 हो गया तो अब यहां जब देखिए ये क्योंकि ये अर्ध गोला है, ये कितना गोला है दोस्तों, अर्ध गोला है, ठीक है। अगर इसे हम पूरा गोला बनाए, ठीक है, देखिए देखिए ये पूरा गोला इस तरीके से बनेगा, देखिए ये बनेगा, अर्ध गोला हमारा यहीं से बन रहा है, ठीक है। ये अर्ध गोला क्या हो रहा है, यहीं से बन जा रहा है। तो बनने का मतलब है कि जब त्रिज्या यहाँ केंद्र होगा आपका, तो जब त्रिज्या इधर 7 आ रहा है तो इधर भी 7 होगा, इधर भी 7 होगा, इधर भी 7 होगा। कहने का मतलब तो हम क्या करेंगे, 13 में से 7 अगर हम घटा दें, क्योंकि इधर भी त्रिज्या क्या होगा, 7 ही होगा, नीचे भी 7 ही होगा ना, तो जब 7 होगा तो 13 में से 7 घटाएंगे तो बेलन की ऊंचाई हमें क्या हो जाएगी, प्राप्त हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए हम यहां से क्या करते हैं दोस्तों, संपूर्ण ऊंचाई में से यहां पे माइनस सात कर देंगे। तो संपूर्ण ऊंचाई में से यहां से माइनस सात करेंगे तो बेलन की ऊंचाई हमें मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए बेलनाकार भाग की ऊंचाई निकाल लीजिए, यहां से लिखते हैं यहाँ पे बेलनाकार भाग की ऊंचाई, बेलनाकार भाग की ऊंचाई। तो बेलनाकार भाग की जब ऊंचाई निकालेंगे तो संपूर्ण ऊंचाई आपका है 13 माइनस कितना करेंगे, 7। तो 13 में से जब आप 7 घटाएंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों, 6, ठीक है। तो 6 सेंटीमीटर ये जो ऊंचाई निकली है वो किसकी निकली है दोस्तों, यहाँ पे लिख दे रहे हैं 6 सेंटीमीटर जो ऊंचाई निकली है वो बेलन की ऊंचाई निकली है। क्लियर हो गया। तो सभी मान यहाँ पे जो निकला मैंने लिख दिया, ठीक है। अब चलिए क्वेश्चन को हम हल कराते हैं। कैसे हल होगा दोस्तों, चलिए बताते हैं, एकदम सिंपल से तरीके से बताएंगे दोस्तों। तो करिए क्या, आपको इस पूरे बर्तन का क्या निकालना है, पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। तो पूरे बर्तन का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालने के लिए क्या करना होगा, पहले आप बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाल लीजिए, उसके बाद अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाल लीजिए और दोनों को जोड़ दीजिए, आपका आंसर आपके सामने हो जाएगा, ठीक है। वो कैसे, चलिए यहां से निकालते पहले बेलनाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। तो लिख लीजिए यहां पे बेलनाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल, बेलनाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो पहले बेलनाकार भाग का जब हम पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालेंगे तो बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है दोस्तों? बेलन के पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला होता है two pi small R into H, ठीक है, टू पाई आर एच होता है। अब क्या करिए, यहाँ पे आप मानों को रखिए। चलिए हम मानों को यहाँ पे रखते हैं। तो टू है, टू को आप वैसे ही रहने दो जैसे पे इंटू पाई। तो पाई का मान आपको पता है कितना होता है, बाईस बट्टे सात। तो यहाँ पे कर दीजिए बाईस बट्टे सात इंटू फिर क्या है आर। तो आर का मान देखिए आपने कितना निकाला यहाँ पे, देखिए त्रिज्या, त्रिज्या कितना निकाला आपने सात सेंटीमीटर। तो यहाँ पे कर दीजिए सात इंटू फिर एच। तो एच बेलन के लिए निकाल रहे हो तो बेलन की मैंने ऊंचाई कितना निकाला यहाँ पे छह। ध्यान दीजिए यहाँ से यहाँ तक आपका बेलन है तो बेलन की जो ऊंचाई है वह कितने सेंटीमीटर की है, छह। तो बेलन की ऊंचाई के लिए हम यहाँ पे सिर्फ छह का ही प्रयोग करेंगे, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। अब क्या करना होगा ध्यान दीजिए, सात से सात को आप कर दीजिए यहाँ पे कैंसिल, जो बचा उसका कर दीजिए गुणा। तो बाईस दूना चौवालीस और चौवालीस में किसका गुणा करना होगा, छह का। तो लिखिए यहाँ पे चौवालीस गुणते छः, तो छः से करेंगे छः चौके चौबीस हासिल दो, छः चौके चौबीस और दो कितना हो जाएगा छब्बीस। तो दो सौ चौंसठ वर्ग सेंटीमीटर ये किसका क्षेत्रफल निकल गया, ये क्षेत्रफल निकल गया आपका बेलनाकार जो बर्तन ऊपर रखा गया है अर्धगोले पर, उसका क्षेत्रफल निकल गया, ठीक है। अब आपको निकालना क्या, इस अर्धगोले का क्षेत्रफल, ठीक है। तो चलिए अर्धगोले का भी हम यहां से निकाल लेते हैं क्या क्षेत्रफल। क्लियर हो गया दोस्तों इतना। तो यहां से निकालते हैं अब क्या, अर्ध गोलाकार, अर्ध गोलाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। अब अर्धगोलाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल जब हम यहाँ निकालेंगे तो इसका फार्मूला क्या होगा दोस्तों, इसका फार्मूला आपका होता है टू पाई आर स्क्वायर. अर्धगोलाकार भाग के पृष्ठीय क्षेत्रफल का देखिए, अर्धगोला गोले के पृष्ठीय क्षेत्रफल फार्मूला जो होता है, अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल जो होता है वो होता है टू पाई आर स्क्वायर. मैंने इसका फार्मूला सब लिखा चुका हूँ, ठीक है, लिखा दिया हूँ। अब क्या करिए, चलिए मानों को यहाँ पे आप रखिए। तो मानों को जब रखेंगे यहाँ पे टू है तो क्या करेंगे, टू रखिए इंटू पाई, पाई का मान कितना होता है बाईस बट्टे सात, तो यहाँ पर रखिए बाईस बट्टे सात इंटू फिर आर स्क्वायर, तो आर को मतलब हम यहाँ लिखेंगे सात गुणते सात, तो सात से सात यहाँ भी आपका क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, जो बचा उसका गुणा कर दीजिए। तो बचा है आपका ये कि बाईस दूना चौवालीस, तो यहाँ पे लिखेंगे आप चौवालीस गुणते कितना, सात बचा सात, तो गुणा कर लीजिए इसका, सात चौके अट्ठाईस हासिल दो और सात चौके अट्ठाईस दो कितना हो जाएगा तीस, यानी तीन सौ आठ वर्ग सेंटीमीटर ये आ गया अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब इन्हीं को जोड़ दीजिए, कुल बर्तन का क्षेत्रफल आपका निकल जाएगा, ठीक है। तो चले यहां से निकाल लेते हैं कुल बर्तन का क्षेत्रफल। देखिए तो यहां पे आप लिखिए क्या, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है, यानी बर्तन का क्षेत्रफल। तो यहाँ लिखिए कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल क्योंकि दोनों का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाले हैं इसलिए हम यहाँ पे पृष्ठीय क्षेत्रफल लिख रहे हैं, ठीक है। तो कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल जब करेंगे आप तो पहले आपने क्या निकाला बेलनाकार के लिए दो सौ चौंसठ, तो यहाँ लिखिए दो सौ चौंसठ प्लस कितना निकाला है आपने अर्धगोलाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल तीन सौ आठ, दोनों का पृष्ठीय क्षेत्रफल यही निकला है। अब इन्हीं दोनों को ऐड कर दीजिए, तो ऐड करेंगे आठ चार बारह हासिल एक छः जीरो छः एक कितना हो जाएगा सात, क्योंकि हासिल था, और तीन और दो कितना हो जाएगा पाँच, तो पाँच सौ बहत्तर वर्ग सेंटीमीटर ये आपका क्या हो गया दोस्तों कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, जो बर्तन था उसका कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल यहाँ पे निकल गया। और इसी को कर दीजिए क्या दोस्तों आंसर। एकदम सिंपल से भाषा में मैंने आपको समझा दिया दोस्तों, आई होप कि आपको बहुत अच्छे समझ में आया होगा। तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स, चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या बोला है। पहले इसको हम पढ़ते हैं उसके बाद हल कराते हैं, ठीक है। तो इसमें आपसे बोला है कोई तंबू एक बेलन के आकार का है जिस पर एक शंकु अध्यारोपित है। यदि बेलनाकार भाग की ऊंचाई और व्यास क्रमशः दो दशमलव एक मीटर और चार मीटर हैं तथा शंकु की तिर्यक ऊंचाई दो दशमलव आठ मीटर है, इस तंबू को बनाने में प्रयुक्त कैनवास का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। साथ ही पाँच सौ रुपये प्रति वर्ग मीटर दर से इसमें प्रयुक्त कैनवास की लागत ज्ञात कीजिए। आपसे इसमें कुल दो क्वेश्चन पूछा जा चुका है और आगे ये भी दिया, बोल दिया निर्देश में, ध्यान दीजिए कि तंबू के आधार को कैनवास से नहीं ढका जा सकता, तो यानी यहाँ पे आधार और धार कुछ आपको निकालना नहीं होगा, ठीक है। तो पहले करते क्या है, जैसा बोला है वैसे हम आकृति को बना लेते हैं, ठीक है। तो बेलनाकार पहले क्या करना होगा, आपको एक कैनवास बनाना है। कैनवास मतलब कपड़ा, टेंट डाल, ठीक है। तो यहाँ पे बनाते हैं दोस्तों कुछ इस प्रकार से, आप बेलनाकार पहले यहाँ बनाइए आकृति, ये कुछ इस प्रकार से आप ऐसे बना लीजिए, ठीक है। चलिए ये आपका बेलनाकार, बेलना के आकार का बन गया। अब यहाँ से क्या करिए, ये बेलनाकार है तो बेलना के आकार को बना लीजिए, इसको बेलन के आकार का। चलिए यहाँ से बनाते हैं इसको बेलन के आकार, कुछ इस प्रकार से, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ऊपर दोस्तों कैनवास लगा है, ठीक है, ऊपर शंकु के आकार का, ये कैनवास मतलब कपड़ा है, ठीक है। अब इसके ऊपर एक शंकु के आकार का बना है, तो चलिए शंकु के आकार का भी हम बना देते हैं, ऊपर से ढका हुआ है, ठीक है। तो चलिए ढक देते हैं इसको, कुछ इस प्रकार से आकृति आपकी बनी है, ठीक है। तो अब ध्यान दीजिए, यहां से यहां तक ये इसका क्या होगा व्यास, और यहां से यहां तक इसका क्या होगा व्यास, ठीक है। तो चलिए अब हम व्यास से क्या निकालेंगे, अब त्रिज्या निकालेंगे। इसका क्या निकालेंगे दोस्तों, त्रिज्या, ठीक है। व्यास दिया है तो व्यास के माध्यम से हम क्या निकालेंगे, त्रिज्या निकालेंगे। क्लियर हो गया दोस्तों। तो ध्यान दीजिएगा, जो ये शंक्वाकार है, ये शंकु के आकार का है, यहाँ से यहाँ तक इसकी जो तिर्यक ऊंचाई है वो दो दशमलव कितने मीटर की है दोस्तों, आठ मीटर की है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक की जो है ऊंचाई वो दो दशमलव आठ मीटर की है। और यहाँ से जो ऊंचाई दी गई है दोस्तों, ये बेलनाकार आकार का, इसका बोला है ऊंचाई कितना है दोस्तों, दो दशमलव एक मीटर का, ठीक है। तो इसको भी आप यहाँ पे लिख दीजिए क्या, दो दशमलव एक मीटर का। और ये बोल दिया है यहाँ से कि तिर्यक ऊंचाई दशमलव आठ मीटर हो गया। और फिर इनका बोला यदि बेलनाकार भाग की ऊंचाई और व्यास दो दशमलव एक मीटर और चार मीटर है, तो व्यास जो है वो कितने मीटर का है दोस्तों, चार मीटर का है, ठीक है। कितने मीटर का है, चार। तो यहां से यहां तक आपको जो दी गई है वो चार मीटर का व्यास दिया गया है। ये क्या है दोस्तों, चार मीटर का व्यास है, ठीक है। तो ये व्यास दिया है तो व्यास के माध्यम से हम क्या निकाल लेंगे, त्रिज्या निकाल लेंगे, ठीक है। तो चलिए पहले हम जो जो दिया है उसको लिख लेते हैं और उसके बाद हम निकाल लेते हैं यहाँ से क्या, त्रिज्या। तो व्यास दिया है डी बराबर, डी बराबर कितना दिया है दोस्तों, चार मीटर। तो यहाँ पर लिखिए पहले क्या, चार मीटर। अब इस चार मीटर से आप निकाल लीजिए त्रिज्या, त्रिज्या निकालेंगे व्यास का आधा, चार बटे क्या कर देंगे दो, तो दो चौके आठ, यानी यहाँ पे दो दूनी चार, ठीक है, दो दूनी चार। तो यहाँ पे दो सेंटीमीटर या मीटर, मीटर में क्वेश्चन दिया गया है तो मीटर में लिखिए। तो ये दो मीटर जो आपका आया है ये त्रिज्या है, ठीक है। और आपकी जो ऊंचाई दी गई बेलनाकार भाग के लिए दो दशमलव एक दिया गया है और तिर्यक ऊंचाई जो दी गई है वो दो दशमलव आठ मीटर दी गई, ठीक है। तो चलिए जो जो दिया है पहले हम यहाँ से लिख लेते हैं, ठीक है। लिखने के बाद कैसे हल होगा वो बताते हैं। तो ऊंचाई बेलन के लिए एच है, ये बेलन के लिए लिख रहा हूँ, बेलन के लिए कितना है ऊंचाई, दो दशमलव एक मीटर, ठीक है, ये बेलन के लिए, ठीक है। और शंकु के लिए तिर्यक ऊंचाई कितना है, दो दशमलव आठ मीटर। चलिए जो जो दिया था मैंने यहाँ पे अब क्या किया, लिख दिया, ठीक है। अब चलिए दोस्तों आपको ये पूछा है कि जो एक पूरा कैनवास लगा है, ध्यान दीजिए त्रिज्या आपका कितना आया है, ये यहाँ से यहाँ तक दो आया, दो मीटर, ठीक है। आप लिखना चाहो तो इसको लिख दो दो मीटर, इधर भी दो मीटर, इधर भी दो मीटर, ये भी दो मीटर होगा, ठीक है, और इधर भी क्या होगा, दो मीटर होगा। क्लियर हो गया। अब ये आपको ध्यान देना है, पूछा है कैनवास का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, और जब पृष्ठीय क्षेत्रफल निकल जाएगा तो कितनी लागत है, पाँच सौ रुपये प्रति वर्ग मीटर की लागत से जो आएगा आंसर उसका कितना लागत लगेगा, ठीक है। तो चलिए अभी हम पहले आंसर निकालते हैं, फिर बताएं कैसे कितना लागत लगेगा। ये तो आंसर निकालने के बाद पता चलेगा ना। तो आप पहले निकाल लीजिए क्या, ये जो कैनवास है इसका कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, मतलब आप अलग अलग निकालना चाहो तो अलग अलग निकाल लो, जैसे शंकु का अलग निकाल लो, उसका बेलन का अलग निकाल लो, ठीक है। उसके बाद दोनों को जोड़ दो, जो आएगा वो क्या हो जाएगा, कैनवास का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल हो जाएगा। आप या ऐसे निकालो, दोनों को जोड़कर एक साथ ही निकालो। दोस्तों दोनों को मैं जोड़कर एक साथ ही निकालूं क्योंकि ज़्यादा लंबा मुझे क्वेश्चन को हल नहीं कराना, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ क्या हूँ दोस्तों, कैनवास की कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल दोनों को मिलाकर, शंकु और बेलन को भी मिलाकर, ठीक है। तो यहाँ लिखिए कैनवास की कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो जब कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालेंगे तो इसमें क्या है, पहले बेलन को निकाल लीजिए और शंकु दोनों को जोड़ लीजिए। तो यहाँ लिखिए बेलनाकार, बेलनाकार भाग का, भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है, बेलनाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल और प्लस अब क्या निकालेंगे, ऊपर क्या है शंकु, तो यहाँ लिख दीजिए शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल या शंकु, शंक्वाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल, ऐसे लिखिए शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल, आप ऐसे भी लिख सकते हैं शंक्वाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल। चलिए अब दोस्तों इसको हम हल कराते हैं। हम निकाल रहे हैं किसका, कैनवास की कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो कैनवास की कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालने के लिए क्या करना होगा, पहले देखिए बेलनाकार भाग यानी बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है दोस्तों, तो बेलन के पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला होता है टू पाई आर एच, ठीक है, प्लस शंकु के पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है यहाँ पे पाई आर एल। ये आपका फार्मूला होता है शंकु के पृष्ठीय क्षेत्रफल का और बेलन के पृष्ठीय क्षेत्रफल का। अब इसमें से जो कॉमन होगा उसको कॉमन कर लीजिए। देखिए pi pi small R small R ये मिल रहा है, इसको आप क्या करिए कॉमन कर लीजिए। तो पाई और स्मॉल आर कॉमन कर लेंगे तो बचेगा कितना, टू एच प्लस कितना दोस्तों स्मॉल एल, इसको ब्रैकेट में आप कर दीजिए, ठीक है। चलिए अब मानों को यहाँ पे क्या करिए आप रखिए। चलिए हम मानों को रखते हैं। तो पाई का मान, तो पाई का मान जो होता है दोस्तों वो कितना होता है बाईस बटे सात, तो यहाँ पे आप रख दीजिए बाईस बटे सात इंटू त्रिज्या, तो त्रिज्या आपने कितना निकाला है दो मीटर, ठीक है, तो यहाँ पर रखिए दो मीटर, फिर कितना है दो गुणते एच, एच का मान कितना है दो दशमलव एक मीटर, क्योंकि जो बेलन की ऊंचाई है वो कितनी है दो दशमलव एक मीटर, प्लस तिर्यक ऊंचाई, तो तिर्यक ऊंचाई जो है वो दो दशमलव कितना है आठ मीटर, दो दशमलव आठ मीटर कर दीजिए, ठीक है। चलिए अब इसका गुणा कर लेते हैं, तो बाईस दूना चौवालीस, तो यहाँ पर लिखिए चौवालीस और नीचे कितना है सात, तो सात लिख दीजिए, ठीक है। अब ब्रैकेट में करिए इक्कीस दूना बयालीस यानी चार दशमलव कितना हो जाएगा दो, क्योंकि एक अंक पे दशमलव, ठीक है, और प्लस कितना दो दशमलव आठ, ठीक है, ब्रैकेट में कर दीजिए इसको बंद। अब इसको आगे लिख लीजिए तो कितना है चौवालीस बटे सात है, चौवालीस बटे सात लिखिए गुणते, देखिए चार दशमलव दो और दो दशमलव आठ, तो आठ दो दस के जीरो हासिल एक, चार दो छः कितना हो जाएगा सात, यानी सात दशमलव कितना आएगा जीरो, और दशमलव बाद जीरो की वैल्यू नहीं होती, नहीं दशमलव भी खत्म, तो सात एक का सात, तो सात एक का सात यानी एक दशमलव जीरो है, दशमलव बाद जीरो की वैल्यू खत्म हो जाती है, यानी तो बचेगा सिर्फ एक, एक का गुणा चौवालीस में करेंगे तो चौवालीस एक का चौवालीस, तो यहाँ पर आ जाएगा चौवालीस क्या वर्ग मीटर, क्योंकि क्षेत्रफल निकाल रहे हो। तो ये आपका पहला आंसर निकलेगा, ठीक है। ये आपका क्या निकल गया, पूरे कैनवास का क्षेत्रफल निकल गया। कितना है दोस्तों पूरे कैनवास का क्षेत्रफल, चौवालीस वर्ग मीटर। लेकिन आगे ये बोल रहा है कि कैनवास का जब पूरा क्षेत्रफल जितना है उसमें क्या हो रहा है दोस्तों, एक वर्ग मीटर कैनवास की लागत लग रही है पाँच सौ रुपये। कितना लग रही है दोस्तों, पाँच सौ रुपये लग रही है। तो जब वो चौदह सौ वर्ग मीटर कैनवास लगाएगा तो कितना रुपए लगेगा, ठीक है। तो अब इसी में क्या कर देंगे आप, गुणा कर देंगे तो वो भी आपका आंसर आपके सामने हो जाएगा। तो पहले आप लिखिए क्या, एक वर्ग मीटर कैनवास की लागत कितनी है दोस्तों? पाँच सौ रुपये, ठीक है। एक वर्ग मीटर कैनवास की लागत, तो एक वर्ग मीटर कैनवास की जो लागत है वो है आपका पाँच सौ रुपया, ठीक है। अगर एक वर्ग मीटर कैनवास की लागत पाँच सौ रुपया है तो चौवालीस वर्ग मीटर, यहाँ लिखिए चौवालीस वर्ग मीटर कैनवास की लागत कितनी होगी दोस्तों? चौवालीस से इसी में क्या कर देंगे आप, गुणा कर देंगे, ठीक है। तो चौवालीस से जब इसमें गुणा करेंगे देखिए कितना आता है, पाँच चौके बीस, ये तीन दो जीरो इधर पहले इसको दो जीरो लिख लीजिए, और पाँच चौके बीस हासिल दो, पाँच चौके बीस और दो कितना हो जाएगा बाईस, यानी बाईस हजार रुपया आपकी लागत आएगी जब आप कितना चौवालीस वर्ग मीटर कैनवास लगेगा वहां पर, उसकी लागत इतनी आ जाएगी, ठीक है। तो इसी को कर दीजिए क्या दोस्तों आंसर, यही आपका हो जाएगा आंसर। समझ में आया दोस्तों? I hope कि आपको बहुत अच्छे समझ में आ रहा होगा दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ठीक है दोस्तों। बेल आइकन को प्रेस करने से आपको ये फायदा होगा कि जो भी वीडियो मैं जब भी अपलोड करूंगा वह सबसे पहले आप तक पहुंचेगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अब हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में शेष बचे हुए सवालों के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।